Hi guys, welcome to technical study zone. अगर आप मेरे चैनल पे नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिए। जैसे कि हम लोग पिछला वीडियो में अपलोड किए थे कि how to apply CITS online application form, तो अगर आपको CITS online application form भरना है और आपको दिक्कत हो रहा है तो आप लोग पिछला वीडियो में जाके देख लीजिए कि कैसे ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरना है एकदम स्टेप बाय स्टेप। और जो लोग आईटीआई अपेयर्ड है तो वो लोग का भी कैसे फॉर्म भरना है, क्या-क्या आपको डिटेल्स भरना है, तो उसका वीडियो में आपको मिल जाएगा डिटेल्स, आप वहाँ से देख लीजिएगा, तो आपको फॉर्म भरते टाइम कोई दिक्कत नहीं होगा। और देखिए CITS जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को लेकर बहुत सारा क्वेश्चन है, आपके मन में बहुत सारा सवाल है, अगर आप वीडियो नहीं देखना चाहते हैं तो आपको इसका सॉल्यूशन इसी वेबसाइट पे मिल जाएगा, जो कि है आपका Nimi online admission dot in. तो Nimi online admission dot in इस वेबसाइट पे सब डिटेल्स आपको मिल जाएगा। इसके लिए आपको कोई वीडियो भी नहीं देखना पड़ेगा यूट्यूब पे। तो अगर आप जानना चाहते हैं तो कैसे कैसे देखना देखना है तो Nimi online admission dot in पर जाना है। जाने के बाद आपको यहाँ पे देखिए अबाउट CITS, हाँ, एग्जामिनेशन सेंटर्स, उसके बाद एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशन और डाउनलोड्स। डाउनलोड्स में जाने के बाद आप यहाँ पे देखिएगा कि यहाँ पे है CITS admission 2020 prospectus, instruction to candidates, how to apply, और लास्ट में देखिए फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन। तो फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन में आप लोग क्लिक कीजिएगा। तो वहाँ पे क्लिक करने के बाद देखिए आपको ऐसे बहुत सारा ऑप्शन दिखाई देगा। तो इसमें से क्या है, जैसे कि आप एप्लीकेशन रिलेटेड क्वेरीज को आप सिलेक्ट करते हैं, तो एप्लीकेशन रिलेटेड क्वेरीज को अगर आप सिलेक्ट करते हैं तो आपके एप्लीकेशन रिलेटेड क्या-क्या क्वेश्चन हो सकता है तो उसका रिगार्डिंग वो लोग आंसर ऑलरेडी दिया हुआ है। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन जो है, what is the last date of online application form भरने का लास्ट डेट क्या है, यहाँ पे दिया गया है 27, यानी कि 27 तारीख को 5 बजे तक आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरा जाएगा। उसके बाद आधार मैंडेटरी टू अप्लाई, तो जो लोग का मन में कन्फ्यूजन है कि मेरा तो आधार कार्ड नहीं है, तो देखिए Aadhaar is not mandatory to apply CITS, ठीक है। आधार कार्ड बोल रहा है कि नॉट मैंडेटरी है, लेकिन आपको आधार नंबर देना ही होगा, नहीं तो फॉर्म भरते टाइम वहाँ पे ब्लैंक रखिएगा तो थोड़ा दिक्कत हो सकता है। तो वो वाला आप लोग चेक कर लीजिएगा, जिसके पास आधार नहीं है तो वो लोग बिना आधार दे के भी एक बार ट्राई कर सकते हैं। उसके बाद अगर नहीं होता है तो आपको जो रजिस्ट्रेशन स्लिप मिलता है आधार कार्ड बनाने के टाइम, उस नंबर उसी नंबर को डालना है।
उसके बाद देखिए may I edit any information I provide in application. आप जो एप्लीकेशन फॉर्म भर रहे हैं तो एक बार फॉर्म को भरने के बाद उसको क्या आप एडिट कर सकते हैं, तो बोल रहा है कि हाँ एडिट कर सकते हैं बिफोर पेमेंट, यानी कि पेमेंट करने से पहले आप अपना इंफॉर्मेशन एडिट कर सकते हैं या फिर कोई गलती हो गया तो उसको आप सुधार सकते हैं। उसके बाद देखिए what are non editable field, तो कौन सा हम एडिट नहीं कर सकते। तो यहाँ पे देखिए mobile number, email ID, Aadhaar are not editable, तो ये सब आप क्या एडिट नहीं कर सकते। बाकी सारा जितना डिटेल्स आप भरिएगा तो उसको आप एडिट कर सकते हैं। चलिए ये था आपका एप्लीकेशन रिलेटेड क्वेरीज। उसके बाद देखिए verification related queries. Verification related queries में क्या है, how my details are verified, तो uh, कैसे आपका डिटेल्स वेरीफाई होगा। To verify personal info OTP is sent to mobile as well as email, तो आपको ओटीपी जाएगा आपका रजिस्टर ईमेल आईडी पर और रजिस्टर मोबाइल नंबर पर, दोनों ईमेल ही आपको डालना है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरते टाइम। अगर आप दोनों में से किसी एक ईमेल एक ओटीपी डालते हैं तो आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म नहीं भरा जाएगा। तो ये ध्यान से रखिएगा कि ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर एकदम सही देना, कोई गलत ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर मत देना। उसके बाद देखिए हमारा if OTP is not received what to do. अगर आपको ओटीपी नहीं मिल रहा है तो बहुत सारा कैंडिडेट्स है जिसको अभी तक ओटीपी नहीं मिल रहा है, बार बार लॉगिन करने के रजिस्ट्रेशन करने के बाद भी ओटीपी नहीं आ रहा है, तो उसमें देखिए usually OTP is delivered within five minutes, five minutes के अंदर ओटीपी डिलीवरी हो जाता है। Please wait until the OTP is received. OTP जितना टाइम तक आपको नहीं आ रहा है उतना टाइम तक आप वेट कीजिए। In case of email OTP, in case of email OTP please do check in spam folder. तो आपको बोल रहा है कि आपको किसी किसी स्टूडेंट का क्या हो रहा है, बोल रहा है कि मोबाइल में तो ओटीपी आ रहा है लेकिन ईमेल में ओटीपी नहीं आ रहा है। तो ये बोल रहा है कि ईमेल पे अगर ओटीपी आपको नहीं आ रहा है तो ईमेल आपको जो जीमेल है, जीमेल अकाउंट है, वहाँ पे आप देखिए आपको एक स्पाम फोल्डर है, तो स्पाम फोल्डर में भी आपको ईमेल जा सकता है। ऐसा नहीं कि आपको इनबॉक्स में ईमेल जाएगा, स्पाम फोल्डर में भी ईमेल जा सकता है। उसके बाद देखिए as it may be in that folder also. Please note Hotmail and Outlook mails are not engage as automatic reply path. तो बोला हॉटमेल एंड आउटलुक मेल जो है आपको यूज़ करने के लिए मना कर रहा है। उसके बाद देखिए common problems related to OTP. तो ओटीपी को लेकर जो कॉमन प्रॉब्लम्स है, the OTP mandatory as the communication further will only be via mobile और ईमेल। ओटीपी आपको कम्युनिकेशन के लिए बोल दिया जा रहा है जो आपको ओनली मोबाइल और ईमेल के माध्यम से ही ओटीपी send होगा, ठीक है। As long as any one O T P is received you can enter it verify application. O T P आपको रिसीव हो जाने के बाद आपको वेरीफाई एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। If both O T P is not received, अगर आपको दोनों ओ टी पी जैसे ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पर दोनों ओ टी पी आने वाला है तो दोनों ओ टी पी आपको रिसीव नहीं हुआ तो उसके उस समय आपको क्या करना है, you may not able to apply as per regulation. तो आप अप्लाई नहीं कर सकते एज़ पर रेगुलेशन। रूल्स के अनुसार आपको अगर दोनों ओ टी पी नहीं आता है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। तो उस टाइम क्या कीजिए, आप दूसरा मोबाइल नंबर दूसरा ईमेल आईडी डाल के देखिए। उसके बाद अगर नहीं होता है तो आप कोशिश कीजिए कोई high speed internet broadband connection से आपको ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए, ठीक है। अगर उस टाइम भी नहीं हो रहा है तो बोल रहा है कि please email through as email us through Nimi online admission at the rate Gmail dot com. अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रहा है एप्लीकेशन फॉर्म भरने को रिलेटेड तो आप Nimi online admission at the rate Gmail dot com इस मेल आईडी पे आप मेल कीजिए कि मेरा एप्लीकेशन फॉर्म नहीं भर जा रहा है, ठीक है। ये था वेरिफिकेशन रिलेटेड क्वेरीज। उसके बाद देखिए qualification related queries. Qualification related queries में क्या है, is there any basic qualification for C I T S. C I T S के लिए कोई बेसिक क्वालिफिकेशन चाहिए? Yes, for more information please download prospectus. तो बोल रहा है इसके लिए प्रोस्पेक्टस आपको डाउनलोड करना है, जैसे tenth plus I T I, tenth plus से डिप्लोमा, टेंथ प्लस या फिर आपको बीटेक, तो उसी ट्रेड में आपको होना चाहिए। तो ये था, ये है बेसिक क्वालिफिकेशन। उसके बाद देखिए list of technical and academic qualification, they are also available in prospectus. तो प्रोस्पेक्टस में आपको मिल जाएगा। टेक्निकल जैसे आप CITS करना चाहते हैं तो उसी ट्रेड में, रिलेटेड ट्रेड में आपको डिप्लोमा नहीं तो आईटीआई नहीं तो बीटेक होना चाहिए ना, उसके बाद ही तो आप अप्लाई कर सकते हैं। ये था क्वालिटी क्वालिफिकेशन। उसके बाद देखिए course and exam related queries. Course and exam related queries में क्या है, what course a candidate have to choose. Course for engineering and non engineering trade are listed in the website. Candidates have to choose according to according for CITS. तो इंजीनियरिंग नॉन इंजीनियरिंग दोनों ट्रेड ही आपको दिया हुआ है लिस्ट प्रोस्पेक्टस में, तो आपका कौन सा ट्रेड है उसी अनुसार आपको CITS course मिलेगा। If wrong course selected what to do. अगर आप फॉर्म भरते समय रॉन्ग कोर्स सिलेक्ट कर लिया, जैसे आप फिटर है लेकिन आप क्या कर दिया operator and advance machine tool आप अगर सिलेक्ट कर दिया तो उसमें क्या होगा, until payment is not made you may edit application also. In case want to change then write to Nimi online admission at the rate Gmail dot com.
तो बोल रहा है कि जब तक आप पेमेंट नहीं करते तो तब तक आप एप्लीकेशन का जो ये है आप एडिट कर सकते, चेंज कर सकते हैं कि आपका कोई गलती हुआ तो उसको एडिट कर सकते। लेकिन उसके बाद भी अगर आपको आप फॉर्म भर दिया है तो उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद भी अगर आपको चेंज करना है तो उसके लिए आपको Nimi online admission at the rate Gmail dot com Gmail dot com में आपको मेल करके आपको एप्लीकेशन आईडी देकर आपको रिक्वेस्ट करना है कि मेरा गलती से फिटर के जगह हम मशीनिस्ट अप्लाई कर दिए, सिलेक्ट कर दिए। उसके बाद देखिए how to select exam centres of my choice. तो आपका चॉइस के अनुसार एग्ज़ाम सेंटर कैसे चूज़ करना है तो वो तो आपका नियरेस्ट जो एग्ज़ाम सेंटर होगा उसी को आपको चूज़ करना है। उसके बाद देखिए फ़ीस पेमेंट रिलेटेड क्वेरीज। तो fees payment query related queries क्या है, what is the fees structure of CITS entrance exam. CITS entrance exam के लिए कितना फ़ीस रखा गया है, तो देखिए फाइव हंड्रेड जो है general E W S and O B C candidates के लिए रखा है and three hundred S C S T candidates के लिए रखा है। What is the mode of payment, तो कौन सा माध्यम से आप पेमेंट कर सकते हैं। आप कोई भी माध्यम से debit card, credit card, UPI या फिर कोई भी वॉलेट से आप पेमेंट कर सकते हैं। उसके बाद देखिए if not updated my payment what to do. तो पेमेंट करने के बाद एक अपडेट कंफर्मेशन मैसेज आ जाता है कि आपका पेमेंट हो जाता है। लेकिन अगर आपको पेमेंट का मैसेज नहीं आता है कि अभी भी पेंडिंग दिखा रहा है कि आपका पेमेंट अभी तक नहीं हुआ है, तो उस टाइम आपको क्या करना है। Usually the payment is updated immediately, तो बोल रहा है कि इमीडिएटली अपडेट हो जाता है after it is accepted. Accepted होने के बाद anyhow a reconciliation is done by everybody uh, night and automatically updated into user accounts, please wait update in such cases. तो बोल रहा है कि every day night automatically update हो जाता है। तो अगर आप मॉर्निंग में अप्लाई कर रहे हो या फिर इवनिंग में अप्लाई कर रहे हो तो आपको आप वेट कीजिए नाइट तक, ठीक है। सुबह होते होते नेक्स्ट दिन सुबह होते होते आपका पेमेंट जो है अपडेट हो जाएगा और आपको पेमेंट का रिसीव मिल जाएगा। उसके बाद देखिए if paid more than one time, तो आप क्या हुआ, एक बार पेमेंट कर दिया लेकिन सक्सेसफुल नहीं हुआ, उसके बाद फिर पेमेंट कर दिया, उसके बाद फिर पेमेंट कर दिया, तो और एक दो तीन बार पेमेंट कर दिया तो उसके उस टाइम आपको क्या रिफंड मिलेगा। तो बोल रहा है कि if paid twice please write to Nimi online admission dot in about such payments, it will be reverse to you. तो बोल रहा है कि अगर आप दो बार पेमेंट कर देते हो तो Nimi online admission dot in पे आपको लिखना है कि आप दो बार दो बार पेमेंट कर दिया है और उसका प्रूफ आपको वहाँ पे सेंड करना है वो लोग को, तो वो लोग क्या होगा, एक पेमेंट रिसीव करके बाकी जो आपका पेमेंट है वो आपको रिवर्ट कर देगा, ठीक है। उसके बाद is there any receipt generated, तो बोल रहा है कि कोई पेमेंट करने के बाद कोई भी रिसिप्ट जनरेटेड होता है क्या नहीं। तो यहाँ पे देखिए payment receipt are generated by C C Avenue payment gateway automatically on successful payment and and receipt is send through register email. तो बोल रहा है रिसिप्ट जो है आपका रजिस्टर ईमेल आईडी पर चला जाएगा। Please note any transaction without C C Avenue confirmation mail is not a fulfil payment. In such cases the payment will be automatically revert contact your bank account info. बोल रहा है कि बैंक अकाउंट से अगर आपका कुछ भी फेल्ड हो गया तो उसके लिए सीसी एवेन्यू कोई भी जिम्मेदार नहीं है, तो उसके लिए आपको बैंक अकाउंट बैंक पे आपको कांटेक्ट करना होगा। तो ये था फीस रिलेटेड क्वेरीज। उसके बाद देखिए the application procedure, application process जो होता है ये क्या है। फर्स्ट आपको रजिस्ट्रेशन करना है, फर्स्ट स्टेप जो आपका नाम, basic field, father's name, mobile number, email ID, Aadhaar card, ये सब देखिए फर्स्ट स्टेप आपका रजिस्ट्रेशन करना है। इसका डिटेल्स तो आपको वीडियो में, पिछला वीडियो में मिल जाएगा। सेकेंड स्टेप है आपका पर्सनल डिटेल भरना है। थर्ड स्टेप है आपका एकेडमिक और टेक्निकल क्वालिफिकेशन भरना है। फोर्थ स्टेप है आपका selection of trade and exam centres, कौन सा ट्रेड आप लेके पढ़ना चाहते हैं CITS और एग्ज़ाम सेंटर्स आपको भरना होगा। उसके बाद अपलोड डॉक्यूमेंट्स, आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा। Photo with signature, all documents and proof certificates आपको अपलोड करना होगा। सिक्स्थ आपका है एडिटिंग डिटेल्स, सिक्स्थ स्टेप। तो अगर आपका कोई करेक्शन करना है तो आप एडिट कर सकते हैं। सेवेंथ जो है आपका स्टेप है पेमेंट ऑफ एग्ज़ाम फ़ी, आपको एग्ज़ाम फ़ी का पेमेंट करता करना होगा सेवेंथ स्टेप पर। और उसके बाद देखिए मॉक टेस्ट है, ये सब आपका बाद में आएगा। Mock test, hall ticket download, result, merit list, first counselling, choice of institute. तो जब आपका मेरिट लिस्ट आ जाएगा उसी टाइम आपको चॉइस ऑफ इंस्टीट्यूट, आपको इंस्टीट्यूट चॉइस करना है। तो पहले आपको कोई भी इंस्टीट्यूट चॉइस नहीं करना होगा एप्लीकेशन फॉर्म भरते टाइम। जब आपको मेरिट लिस्ट आ जाएगा उसी टाइम आपको इंस्टीट्यूट चॉइस करना है। उसके बाद फाइनल इंस्टीट्यूट आपको चॉइस होगा, फाइनल फाइनल लिस्ट यानी कि फाइनल लिस्ट पब्लिश होगा। हाँ, उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और एडमिशन के लिए बुलाया जाएगा। और उसके बाद फिर नेक्स्ट काउंसलिंग, फिर नेक्स्ट काउंसलिंग, तो सेकेंड थर्ड काउंसलिंग, ऐसे करके लास्ट में आपका स्पॉट काउंसलिंग होगा जिसका मार्क्स बहुत ज़्यादा कम रहेगा, ठीक है, और रैंक बहुत ज़्यादा रहेगा। तो उसके लिए भी एक है कि कहीं भी इंस्टीट्यूट में अगर कुछ सीट खाली रहता है, ऐसा नहीं कि आपका नज़दीक वाला इंस्टीट्यूट में मिलेगा, हो सकता है दूर कोई इंस्टीट्यूट में कुछ सीट खाली रह जाए रह गया तो आपको वहाँ पे डायरेक्ट जाके आप एडमिशन ले सकते हैं। लेकिन इसके लिए आपको CITS एग्ज़ाम का रैंक कार्ड होना ज़रूरी है। बिना रैंक कार्ड के लिए, बिना रैंक कार्ड के आप एडमिशन नहीं ले सकते। तो ये था एडमिशन प्रोसीड्यूर, एडमिशन प्रोसेस। उसके बाद देखिए कॉमन आपका जो क्वेश्चन है, प्लीज़ रीड ऑल। तो ऑल क्वेश्चन आपको पढ़ने के लिए बोल रहा है, क्या क्या कॉमन प्रॉब्लम्स आ सकता है। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन है, I have completed ITI computer COPA trade, what trade in CITS should I choose, either computer hardware and networking, computer software application. तो बोल रहा है कोपा में ये जो है आईटीआई किया है तो ये कौन सा ट्रेड में CITS कर सकते हैं, कंप्यूटर हार्डवेयर नेटवर्किंग या फिर कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन। तो यहाँ पे आंसर देखिए, फॉर कंप्यूटर ऑपरेटर प्रोग्रामिंग यानी कि COPA, CITS trade will be computer software software application. COPA जो है, कोपा के लिए कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन ही उसको CITS करना होगा। कंप्यूटर हार्डवेयर नेटवर्किंग है वो लोग CITS नहीं कर सकते। तो ये चीज़ आप ध्यान से देख लीजिएगा। अगर आपको वीडियो में कोई दिक्कत हो रहा है तो आप लोग जाके डायरेक्टली वेबसाइट से पढ़ सकते हो। तो बोल रहे will the question paper appear in English Hindi, तो बोल रहे हाँ येस, आपका जो CITS online entrance exam होगा वहाँ पे आपका क्वेश्चन पेपर इंग्लिश और हिंदी दोनों में रहेगा, जिसमें आपका 75 क्वेश्चन रहेगा टेक्निकल रिलेटेड यानी कि ट्रेड रिलेटेड, और 25 क्वेश्चन जो रहेगा आपका मैथ रीजनिंग ये सब के ऊपर। उसके बाद देखिए how would I remove my documents if it uploaded successfully but in modify there is no option to remove it. बोला है कि ये जो है कुछ अपलोड, कुछ डॉक्यूमेंट से अपलोड कर दिया तो गलती से आप क्या किया कि आपका टेंथ सर्टिफिकेट की जगह एडमिट कार्ड अपलोड कर दिया, तो क्या आप इसे चेंज कर सकते हैं या फिर मॉडिफाई कर सकते हैं या फिर रिमूव कर सकते। तो ऑप्शन देखिए, आंसर देखिए, documents once uploaded can not be deleted but can be replaced with new one using the modify option. तो बोल रहा है डॉक्यूमेंट अगर आप एक बार अपलोड करते हैं तो आप डिलीट नहीं कर सकते लेकिन मॉडिफाई कर सकते, ठीक है, तब तक जब तक आप पेमेंट नहीं कर सकते, पेमेंट के बाद आप कुछ नहीं कर सकते। उसके बाद देखिए I have completed ITI with COPA trade from SCVT, can I apply. तो ये बात बहुत ख़ास बात है कि SCVT जो कैंडिडेट है, state counselling for vocational training, S C V T candidates क्या अप्लाई कर सकते हैं CITS? तो एक आंसर है एकदम no, S C V T candidates जो है CITS अप्लाई नहीं कर सकते। उसके बाद क्वेश्चन देखिए, I am in the final semester of all India trade test during July 2019, I do not have I T I certificate, what certificate should I upload. तो ये बोल रहा है कि इसका I T I final semester हो गया है जुलाई 2019 में, लेकिन इसके पास I T I certificate नहीं है, या फिर तो किस कारण नहीं है, हो सकता है वो बैक आ गया है, कोई सब्जेक्ट में बैक आ गया था इसलिए उसका सर्टिफिकेट लेट आया, या फिर किसी को सर्टिफिकेट नहीं मिला, किसी को प्रॉब्लम था करेक्शन के लिए दिया है, तो इसके बाद सर्टिफिकेट नहीं है, तो सर्टिफिकेट नहीं है तो वो क्या अपलोड करेगा। तो देखिए the answer, the marksheet और certificate of previous semester should be uploaded. तो आप क्या कर सकते हो, तो अगर आपका फाइनल सेमेस्टर हो जाता है तो आप फाइनल सेमेस्टर का रिज़ल्ट यानी कि मार्कशीट अपलोड कर सकते हो, या फिर आपका जो प्रीवियस सेमेस्टर या फिर प्रीवियस ईयर का जो सर्टिफिकेट मार्कशीट है वो अपलोड, वो आपको अपलोड करना होगा। उसके बाद देखिए, I have done I T I in sewing technology and I am interested to take admission in cutting and sewing और in fashion technology trade, am I eligible for the above mention trade. तो ये ये बोल रहा है कि ये स्विंग टेक्नोलॉजी में आईटीआई किया है, तो ये जो इंटरेस्ट है cutting and sewing and fashion technology trade में ये इंटरेस्ट है, तो बोल रहा है कि क्या ये एलिजिबल है। तो बोल रहा है कि आंसर देखिए, name of cutting sewing is change to sewing technology. तो कटिंग एंड स्विंग जो था ट्रेड का नेम, वही नेम चेंज होके स्विंग टेक्नोलॉजी आया है, एंड बोथ आर सेम, तो दोनों ही सेम है। You are eligible for sewing technology only. तो कटिंग एंड स्विंग टेक्नोलॉजी में ही वो एलिजिबल है, कटिंग एंड स्विंग और फैशन टेक्नोलॉजी में एलिजिबल नहीं है, ठीक है। उसके बाद देखिए तो बोल रहा है वही cutting cutting and sewing technology जो है, cutting and sewing trade he sewing technology नाम हुआ है। उसके बाद देखिए how to change wrongly enter date of birth portal. तो रॉन्गली एंटर आपको डेट ऑफ बर्थ अगर गलती से आप लिख दिया और आप अप्लाई कर दिया तो उस उसके लिए आपको क्या करना है, तो उसके लिए आपको रिक्वेस्ट सेंड करना होगा Nimi online admission at the rate Gmail dot पर। सुधारने के लिए आपको एक रिक्वेस्ट करना होगा, एक लेटर टाइप की लिख के आपको एप्लीकेशन आईडी सारा डिटेल्स डाल के आपको वहाँ पे मेल करना है। उसके बाद देखिए if a person is already doing CITS, अगर कोई पर्सन कोई भी व्यक्ति ऑलरेडी CITS कर चुका है या फिर कर रहा है तो वो क्या अप्लाई कर सकते हैं, नहीं कर सकते है। उसके बाद देखिए centre of excellent C O E candidates eligible for CITS। तो सेंटर ऑफ एक्सीलेंट क्या होता है, सी I T I में जो B B B T trade होता है सेंटर ऑफ एक्सीलेंस एक साल का, तो वो लोग क्या CITS के अप्लाई कर सकते हैं, तो नहीं, बी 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 टी जितना ट्रेड है CITS नहीं कर सकता है।
M I am one year I T I student pursuing my I T I ten, how can I apply? Select pursuing option two and fill the I T I certificate as N A and select N C V T as certificate regular as candidate type, select I T I trade undergoing. तो आपको क्या करना है, ये जो है वन ईयर का I T I student है तो इसको बोल रहा है कि I T I certificate as N A में सिलेक्ट करना है and N C V T certificate में उसको सिलेक्ट करना है और रेगुलर कैंडिडेट में उसको सिलेक्ट करना है। उसके बाद देखिए what certificate can I upload in pursuing, can कौन सा सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है, upload the current valid I D card. तो I D card upload करने का कोई भी ऑप्शन नहीं है, ये बेकार दिया हुआ है। Can I apply for C I T S trade not related to my trade, तो आपका रिलेटेड कोई ट्रेड नहीं है CITS में, तो क्या आप अप्लाई कर सकते? तो आंसर है नहीं। Can I can I T I diploma degree appearing candidates apply, तो I T I diploma और डिग्री जो अपेयरिंग कैंडिडेट्स है जिसका इस साल फाइनल ईयर है, तो क्या वो लोग अप्लाई कर सकते हैं? तो हाँ, अप्लाई कर सकते हैं। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस से आ, मैं देखा हूँ बहुत सारा लोग अप्लाई किया था। हम जो सी आई हम जब CITS करते थे तो उस टाइम क्या है कि वो लोग का जब रजिस्ट्रेशन टाइम हुआ था, रजिस्ट्रेशन बहुत दिन बाद होता है, तो जब रजिस्ट्रेशन हुआ था तो उसी टाइम क्या है, रजिस्ट्रेशन जो है बहुत दिन बाद होता है। तो CITS ADMISSION के बाद बहुत दिन बाद रजिस्ट्रेशन होता है। तो रजिस्ट्रेशन फाइनल यानी कि CITS का फाइनल एग्ज़ाम का रजिस्ट्रेशन से पहले आपको जो सर्टिफिकेट है प्रोवाइड करना है, तो उतना दिन से उतना दिन में आपको सर्टिफिकेट मिल जाता है। उसके बाद देखिए ये what to do field in certificate number for appearing candidates. Appearing जो कैंडिडेट्स है उसका तो सर्टिफिकेट नंबर नहीं है, तो उसको लिए है not applicable, N A लिखना है, ठीक है। उसके बाद देखिए what to fill in grade section, तो उस वहाँ पे आपको एन ए लिखना है। What should an appearing candidates upload for I T upload for certificate, upload last year marksheet और I T I I D card. तो जो लोग अपेयर है उसको क्या अपलोड करना है, उसको अपलोड करना है लास्ट ईयर मार्कशीट या फिर I T I का I D card, ठीक है। क्योंकि अपेयरिंग वालों को सर्टिफिकेट नहीं है तो सर्टिफिकेट नंबर में उसको not applicable N A आपको लिखना है। Candidate with S C V T certificate can apply, yes S C V T candidate with apprentice certificate can apply. अगर आप एस सी वी टी में I T I है, ठीक है, लेकिन आप अप्रेंटिस कर चुके हैं एन सी वी टी से, यानी कि आपके पास एन ए सी सर्टिफिकेट है, तब आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो यही है एस सी वी टी कैंडिडेट के लिए एक मौका। अगर आपके पास अप्रेंटिस नहीं है, सिर्फ I T I है, तब आप नहीं अप्लाई कर सकते हो।
तो ये था आपका टोटल क्वेरीज, टोटल क्वेश्चन। आप लोग वीडियो को अच्छा से देखिए या फिर आप वेबसाइट में जाके ये टोटल देखिए अप्लाई करने से पहले, तो आपको फुल डिटेल्स मिल जाएगा। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए।